Good morning all of you. Uh, मुझे एक बहुत ही ज़रूरी कॉन्सेप्ट डिस्कस करना है, Geography. जैसा कि वीडियो टाइटल में आप देख रहे हो लिखा हुआ है real geography versus GST geography. GST में किस तरह से स्टेट्स और यूनियन टेरिटरी को देखा जाता है, प्लस नवंबर 20 में जिन स्टूडेंट्स का एग्जाम है इंटर Final, उनके लिए कैसा होगा ये, ठीक है। तो मैं पूरा डिस्कस करूंगा, एक बार आप जरा बोर्ड पर ध्यान से देखते रहना, ठीक है। ये देखो इधर, there are to statutes, जैसा कि आपको बोर्ड पे दिख रहा है। सबसे पहले कौन सा है, जम्मू एंड कश्मीर री, तुम बोर्ड पे देखते हो, ठीक है ना, Jammu and Kashmir reorganisation act 2019। Through this act Jammu Kashmir state को दो पार्ट में डिवाइड कर दिया गया था, जम्मू कश्मीर एंड Ladakh, एंड दोनों यूनियन टेरिटरीज थे। It became effective from thirty first October 2019। ये पहला स्टैट्यूट है, ठीक है, this is number one. Second, Republic Day को एक और जबरदस्त काम हुआ था, दादर एंड नगर हवेली एंड दूसरा Daman and Diu, इन दो यूनियन टेरिटरीज को, Dadra Nagar Haveli and Daman and Diu, इन दोनों यूनियन टेरिटरीज को मर्ज कर दिया था। तो उसका स्टैट्यूट का नाम आप देखो क्या लिखा है, Dadra Nagar Haveli and Daman and Diu merger of union territories act 2019। अब ये इफेक्टिव कब से हुआ, as you can see there, effective date is Republic Day 26 जनवरी 2020, ठीक है ना। ये देखो, ये रहा दोनों स्टैट्यूट्स का effective date. First of all, if you are a student you must remember the names of the two statutes जो मैंने बोर्ड पे दिया है, and you should also remember their effective date. Exam में वरना आप क्या लिख के आओगे, एग्जाम में व्हाट्सएप वाला ज्ञान तो चलेगा नहीं। एग्जाम में when you are writing you must know what is the name of the statute through which the two geographical changes have come और उनका इफेक्टिव डेट क्या है। मेरे ख्याल से डेट याद रखना यहाँ पे मुश्किल नहीं है, it's very easy, thirty first October 2019, और अभी तो इस साल का तो रिपब्लिक डे, ठीक है ना। तो जम्मू कश्मीर को दो यूटी में डिवाइड किया गया और दादर नगर और Daman and Diu को मर्ज कर दिया गया। मैं जस्ट बातचीत पर्पस के लिए तुम लोग कुछ बोलने जा रहा हूँ, याद रखने में बहुत आसान होगा। दादर एंड नगर हवेली को शॉर्ट में अपने बोल लेते हैं दादा, एंड Daman and Diu इसको शॉर्ट में अपने मर्ज करके बोल लेते हैं दादी। तो अब से ये दोनों का मर्जर हो चुका है, it becomes दादा एंड दादी। तो ये दोनों मर्जर हो चुके हैं, ठीक है। कोई हंसी मजाक की चीज़ नहीं, ये बस इससे इस तरह से बोल रहा हूँ कि याद रखने में बिकम्स वेरी इजी, प्लस बोलने में भी आसान होता है। इतना लंबा आप जब नाम बोलोगे उसके बाद आप शॉर्ट में बोलोगे दादा दादी, एक यूनियन टेरिटरी है, ठीक है। तो ये क्लियर है कि नहीं है, ये आपको नाम क्लियर है। अब इसी को जरा मैप में आप देख लो इधर, ये देखो आप जरा मैप में जम्मू कश्मीर Ladakh दो यूनियन टेरिटरी में डिवाइड हुए थे। कौन से इफेक्टिव डेट से हुए थे, थर्टी फर्स्ट अक्टूबर 2019। और महाराष्ट्र के बगल में ही आइलैंड एरिया जो है ना, ये देखो महाराष्ट्र का मैप है, बगल में जो आइलैंड एरिया वहां पे देखो ये एक साथ कर दिया गया, दादर एंड नगर हवेली और Daman and Diu को एक साथ कर दिया। शॉर्ट में बोलेंगे दादा दादी। ये कब से इफेक्टिव हुआ, 26 जनवरी 2020। ये दो चेंजेस आए। तो ये तो अभी हम लोगों ने समझ लिया geography. Now let us see what is the real geography, what is the GST geography and what is the GST geography for November 2020.
ये नोट्स आप जो देख रहे हो बोर्ड पे, ये थ्री पेजेस का नोट्स है। मैं ये थ्री पेजेस का जो नोट्स है उसका लिंक मैं इसमें दे दूंगा, क्या नाम है, वीडियो डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, तो ताकि तुम डाउनलोड करके उसको आराम से पढ़ सको, रेफरेंस के लिए रख सको, ठीक है। तीन वीडियोज हैं, एक रियल Geography, एक GST Geography और एक फिर GST Geography for November 2020 examination. थोड़ा सा मैं फास्ट बोल रहा हूँ because बहुत सारी चीज़ें तुम जानते हो तो उसमें स्लो जाने का कोई पर्पस नहीं होता ना। लुक एट this, ये याद रखने बहुत हेल्प करेगा। मैंने ये जो नोट्स बनाए हैं ना, it will help you a lot. मुझे भी जैसे बहुत दिक्कत होता है कि स्टेट्स और यूनियन टेरिटरी का सबका नाम कैसे याद रखें, फिर नॉर्थ ईस्ट में जो सेवन स्टेट्स हैं उनका नाम कैसे याद रखें, तो इसीलिए उसको एकदम स्टेट कोड के साथ लिखा है, बोलने में और याद रखने में very easy for you. Okay, सबसे पहले रियल Geography, स्टेट्स की बात करते हैं। आपको दिख रहा है ऑरेंज कलर मैंने स्टेट्स, मैं हाईलाइट कर रहा हूँ पढ़ाने के पर्पज से। नॉर्थ में छह स्टेट्स हैं, एचपी मतलब Himachal Pradesh, Punjab, Haryana, Uttarakhand, Uttar Pradesh, Rajasthan. So there are six states, ठीक है। वेस्ट पार्ट में चार स्टेट्स हैं, गुजरात, महाराष्ट्र, मध्य प्रदेश, मध्य प्रदेश थोड़ा वेस्ट और थोड़ा सेंटर में, गोवा। ईस्ट, ईस्ट में छह स्टेट्स हैं, Bihar, Jharkhand, West Bengal, Sikkim, Chhattisgarh, not Chandigarh, Chhattisgarh, Odisha. South में पांच स्टेट्स हैं, तेलंगाना, आंध्र प्रदेश, तमिलनाडु, केरला, कर्नाटका। नॉर्थ ईस्ट में सबसे ज़्यादा दिक्कत होती है स्टूडेंट्स को, क्योंकि बाकी ऊपर का चार तो हम लोग विजुअलाइज कर लेते हैं मैप इंडिया का, पर नॉर्थ ईस्ट के जो सात स्टेट्स हैं उनका नाम याद करना बहुत दिक्कत होता है, तो थोड़ा उसको संभल करना, उसको याद रखने के लिए मैं तो इस तरह से करता हूँ, A A M M M N T. Obviously तुम इससे बहुत सारे मेमोरी एड के कुछ भी बना सकते हो, जो भी तुमको समझ में आता है, मामा एम एन टी या मामा टी एन एम, जो भी, मतलब दैट्स अप टू you. मैं अल्फाबेटिकल ऑर्डर में लिख दिया A M M M N T. Arunachal Pradesh, एक सेकेंड, अरुणाचल प्रदेश, आसाम, मेघालय, नागालैंड, मध्य ये मणिपाल, मिजोरम, त्रिपुरा, ठीक है। सो ये टोटल स्टेट्स मिलाकर अभी इंडिया में 28 स्टेट्स हो गए हैं। तो जम्मू कश्मीर तो गया, तो 29 से गिर के 28 स्टेट्स हो गए। और यूनियन टेरिटरी कितने हैं आप उस तरफ देखो ग्रीन कलर में, है ना। यूनियन टेरिटरी का पूरा कंप्लीट लिस्ट आप ध्यान से देखो, there are 8 union territories, अभी 8 है, बीच में जम्मू कश्मीर के डिवीजन के बाद 9 हो गया था, पर फिर दादा दादी का मर्जर होने की वजह से एक कम हो गया, तो ultimately you have got 8 union territories, है ना। नाम देखो लिखा हुआ है अंडमान, चंडीगढ़, Delhi, दादा दादी मतलब वही दादरा नगर एंड Daman and Diu, जम्मू कश्मीर, Ladakh, लक्षद्वीप, पुडुचेरी। अच्छा, अभी आप बगल में देखो, मैंने कुछ स्पेशल बनाया है, ये लेजिस्लेटिव 8 यूनियन टेरिटरीज हैं। यूनियन टेरिटरी वो होता है जो सीधा सेंट्रल गवर्नमेंट के कंट्रोल में आता है, जिनमें जनरली अपना कानून नहीं बनाया जाता और उनके अपने कोई विधानसभा, विधान परिषद, लेजिस्लेटिव नहीं होते। However out of this 8, तीन ऐसे हैं, Delhi, जम्मू कश्मीर, पुडुचेरी, Delhi, Jammu Kashmir, पुडुचेरी, इनका अपना स्टेट लेजिस्लेटिव है, मतलब ये अपना कानून खुद बनाते हैं। They have their own state legislative, that is a special point about them, है ना। Delhi में तुमने कई बार देखा होगा अरविंद केजरीवाल जी का वीडियो भी आता है, विधानसभा विधान परिषद में चिल्ला रहे होते हैं, मतलब बहस कर रहे होते हैं कुछ भी। तो Delhi का अपना जैसे लेजिस्लेटिव है कानून बनने के लिए, वैसे पौंडीचेरी, पुडुचेरी का भी है और Jammu & Kashmir का भी है। ये हुई रियल Geography. तो अब से हमें अगर कोई पूछेगा भाई रियल Geography क्या है, तो अपने बोलेंगे सर 28 स्टेट्स है और 8 यूनियन टेरिटरी है, ये दिख रहा है। नाउ GST Geography थोड़ा सा अलग है। GST Geography में क्या अलग है, let's let us discuss. पहले मैं GST Geography बताऊंगा जो एक्चुअल अभी दुनिया में चल रहा है, इंडिया में चल रहा है, और फिर मैं अलग से GST Geography बताऊंगा फॉर नवंबर 20 एग्जामिनेशन। ये आप देखो, you have got 8 union territories, out of 8 the 3 union territories have their own state legislative. तो उन 3 यूनियन टेरिटरीज को GST में, उन 3 यूनियन टेरिटरीज को GST में यूनियन टेरिटरी नहीं माना जाता, they are considered as deemed states, they are considered as deemed states, ठीक है। तो अल्टीमेटली क्या होगा कि यूनियन टेरिटरी की लिस्ट से 3 नाम हटेंगे और स्टेट्स के लिस्ट में 3 नाम ऐड हो जाएंगे इन GST Geography. तो अब मैं आपके सामने सेकंड पेज खोलने जा रहा हूं, ये रहा सेकंड पेज GST Geography. तो आपके सामने आप देखो जरा, वही 28 एक्चुअल स्टेट्स हैं जो अभी हम लोग पढ़े, और वो Delhi, Jammu & Kashmir, पौंडीचेरी 3 डीम्ड स्टेट्स हैं। कुल मिलाकर हमारे पास 31 स्टेट्स हैं। ये GST की दुनिया में होता है। GST की दुनिया में Delhi, जेके और पुडुचेरी को स्टेट माना जाता है because they have their own state legislative, इसीलिए उनका अपना कानून बनता है। तो हमारे पास 31 SGST एक्ट्स हैं, स्टेट GST एक्ट्स, ओके। और इधर इस तरफ आप देखो ग्रीन कलर में you have got 5 union territories, Andaman, Chandigarh, Dadra Dadi, Ladakh, Lakshadweep, ठीक है। तो अभी आपके पास 5 यूनियन टेरिटरीज है। ये पांचों यूनियन टेरिटरीज का कानून पार्लियामेंट में बनता है, तो एक ही कानून है, 1 UTGST एक्ट। ये है GST की Geography. तो यहां तक एक पड़ाव खत्म होता है हम लोग के डिस्कशन का। अब एक छोटा सा चीज बताऊंगा, नवंबर 2020 एग्जाम जो होने जा रहा है उसके लिए, नवंबर 2020 एग्जाम के लिए मैं बता देता हूं, CA Institute has come out with amendment list of all subjects for inter as well as final. In both cases, CA मैंने उसका अमेंडमेंट में क्या इंक्लूड है क्या नहीं है, एक्सक्लूजन वगैरह, उसका वीडियो ऑलरेडी पहले बना दिया है। उसमें इंस्टीट्यूट ने क्लियर बोला है कि आप ये Dadra & Nagar Haveli और Daman and Diu का जो मर्जर है इग्नोर करो, और Jammu & Kashmir वाला जो रीऑर्गेनाइजेशन है उसको भी आप इग्नोर करो फॉर नवंबर 20 एग्जाम। सो दो बड़े चेंजेस जो हमारी Geography में आए, ये दो, इनको हमें नवंबर 20 एग्जाम के लिए इग्नोर करना है। तो यानी इसका मतलब है हमें पुराना वाला मैप ही फॉलो करना है, ठीक है। ये रहा ओल्ड मैप भारत का, जब Jammu & Kashmir एक था और ये Daman and Diu दादर नगर अलग अलग थे, ठीक है। तो इसी के अनुसार अब हम लोग को अभी जो नवंबर 20 का एग्जाम है उसके लिए अभी स्टडी करना है। तो अभी देखो नवंबर 20 एग्जाम में जम्मू कश्मीर दो पार्ट में नहीं टूटा, तो Ladakh है ही नहीं, तो आप यूनियन टेरिटरी की लिस्ट में देखो Ladakh का नाम हटा दिया गया क्योंकि Ladakh है ही नहीं, टूटा नहीं ना। ये ओ, मैं ओल्ड मैप के हिसाब से बता रहा हूँ नवंबर 20 के लिए, तो Ladakh आउट है पिक्चर से। और जम्मू कश्मीर तो बाकायदा स्टेट था ओल्ड मैप में, देखो अब मैंने यहाँ पे इंक्लूड कर दिया, नॉर्थ में अब सात स्टेट्स हो गए जम्मू कश्मीर को लेके, करेक्ट। दूसरा, Daman and Diu और दादरा नगर का मर्जर नहीं लेना है हमें, तो उनको अलग अलग काउंट करो, तो देखो मैंने उनको अलग अलग लिखा है। तो हमें ओल्ड मैप फॉलो करना है, ये दोनों चेंजेस इग्नोर करने हैं फॉर नवंबर 20 एग्जाम। यानी कुल मिला के हमारे पास अब स्टेट्स कितने हैं, अब आपके पास 29 एक्चुअल स्टेट्स हैं और दो डीम्ड स्टेट है Delhi पौंडीचेरी, यानी कुल मिला के वही 31 स्टेट्स। और यूनियन टेरिटरीज आपके पास कितने हैं, अंडमान, चंडीगढ़, दादर नगर, Daman and Diu, लक्षद्वीप। दादर नगर और Daman and Diu को अलग अलग लिखेंगे और Ladakh आया नहीं पिक्चर में, तो कुल मिला के अभी भी फाइव यूनियन टेरिटरी हो रहा है। ओके, अजीब बात यह है कि फ्यूचर में जो GST एक्ट होगा, जैसे 2021 में जिन स्टूडेंट्स का एग्जाम होगा उनके लिए भी 31 स्टेट्स और 5 यूनियन टेरिटरी है, और जो स्टूडेंट नवंबर 20 में एग्जाम देंगे ओल्ड मैप के अनुसार उनके लिए भी 31 स्टेट्स 5 यूनियन टेरिटरी है। मतलब ultimately your number is not changing because वो अंदर ही अंदर ऐसा एडजस्ट हो गया, जम्मू कश्मीर दो पार्ट में डिवाइड हुआ और दूसरी तरफ दो यूनियन टेरिटरी एक हो गए, तो माइनस वन प्लस वन का इफेक्ट आ गया। सो अल्टीमेटली आंसर तो वही निकल रहा है कि आप ओल्ड मैप के हिसाब से GST पढ़ो या न्यू मैप के हिसाब से GST, और total number of states in UT will remain same 31 और 5, पर अंदर में बहुत सारा चेंजेस होता है। तो ये चीज आज मैं क्लियर कर दिया, एक बार समझ जाओ। जो नवंबर 20 में एग्जाम देंगे उनके लिए 31 स्टेट्स हैं, पर 31 स्टेट्स का ब्रेकअप है 29 actual states and 2 deemed states और 5 यूनियन टेरिटरीज हैं, ठीक है। और जो 2021 में एग्जाम देंगे उनके लिए 31 स्टेट्स है, out of which 28 are actual states and 3 are deemed states और 5 यूनियन टेरिटरी है। दादा दादी एक हो गया पर Ladakh अलग हो गया, तो माइनस वन प्लस वन करके वही 5 यूनियन टेरिटरी, ठीक है। सो ये एक प्रॉब्लम रहता है स्टूडेंट लोग के लिए थोड़ा इसको Geography को समझने में, स्पेशली because institute ने नवंबर 20 के लिए ये दोनों ज्योग्राफिकल चेंजेस इग्नोर किए हैं, तो वही मैंने इस वीडियो के थ्रू थोड़ा क्लियर कर दिया तुम लोगों को। Thank you.